दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी कल 7 नवंबर यानी कि बृहस्पतिवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। और कल दोस्तों निफ्टी का वीकली एक्सपायरी है <clears throat> तो हम इन डिटेल में डिस्कस करेंगे कहाँ पे ट्रैप हो सकते हैं, कहाँ से कैसे बचा जाए, कहाँ पे मोमेंटम मिल सकता है, जैसे कि हमने कल बैंक निफ्टी का डिस्कस किया था। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। अब जिसने भाई कल की एनालिसिस की वीडियो देखी होगी वो एक बार मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। जैसा आज बैंक निफ्टी ने मूव किया है ना, ऐसा हमने बिल्कुल क्लियर कट डिस्कस किया था कि भाई बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, प्रीमियम एट the money के बहुत ज़्यादा है इंडिया विक्स की वजह से, ऑप्शन सेलर इसको नहीं हिलने देगा। आज इतनी ट्रेंडिंग मार्केट होते हुए भी बैंक निफ्टी ने देख लो कितना अच्छा मुंह दिया है, इतनी ट्रेंडिंग मार्केट होते हुए भी बैंक निफ्टी को इन्होंने 300-400 पॉइंट के अंदर ही समेट के रख दिया। और ये हमने कल डिस्कस किया था, अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुल के ब्रेकआउट देती है तो मोमेंटम मिल सकता है, अगर बैंक निफ्टी गैप डाउन खुल गई तो भी इग्नोर करेंगे, अगर बैंक निफ्टी बड़ा गैप अप खुल गई तो भी इग्नोर करेंगे। बड़े बड़े गैप अप में हमने ये बोला था कि बड़ा गैप अप खुलती है तो जो लोग होल्ड करके गए हैं वो प्रॉफिट बुक करेंगे, सुबह सुबह मार्केट नीचे आएगी, गैप को फिल करेगी, गैप फिल करके फिर ये सारा दिन इस रेंज में घूमती रहेगी, क्योंकि gap as a support resistance का काम करते हैं। और आज बैंक निफ्टी ने देख लो क्या किया है। <clears throat> ऑप्शन चैन में दिखाऊंगा आपको क्या कुछ बैंक निफ्टी ने खाया, इसलिए <clears throat> मैं आज हमने आज बैंक निफ्टी को इग्नोर किया और निफ्टी में मैंने काम करने की कोशिश की। पेपर ट्रेड भी मैंने निफ्टी में किया था और जिस स्ट्राइक प्राइस में मैं कॉल साइड गया था निफ्टी बिल्कुल अपनी स्ट्रेटजी के अनुसार, वहाँ पे मेरे ख्याल से 100-150 पॉइंट के आसपास देखने को भी मिला गेन। <clears throat> क्या क्या हमने डिस्कस किया था, डेटा कब डिस्कस किया था वो भी देखेंगे, पहले ये देख लेते हैं कल कहाँ पे मोमेंटम हो सकता है। जैसे दोस्तों आज बैंक निफ्टी को इग्नोर किया था, ऐसे कल निफ्टी को इग्नोर करने की कोशिश करनी है। धीरे धीरे आप भी सीख जाओगे कि कैसे लूटमारी चल रही है, खासकर ऑप्शन ट्रेडिंग में। और बैंक निफ्टी की मेरे ख्याल से ये लास्ट एक्सपायरी शुरू हो गई है कल से, इसके बाद 13 नवंबर की शायद एक्सपायरी है बैंक निफ्टी की, वीकली एक्सपायरी लास्ट है, उसके बाद मंथली शुरू हो जाएंगी, तो ये लूटमार भी बंद होने वाली है, काफ़ी सुधार हो सकता है फिर मार्केट में। ठीक है, अभी देखिएगा कल की एनालिसिस कितना सिंपल है। <clears throat> ऊपर रेजिस्टेंस है 53,000 पे मान लो या फिर 52,900, 922 पे मान लो, ये ऊपर रेजिस्टेंस है। आज की जो मार्केट ने रेंज बनाई है ना, आपको सिंपल बस देखिए मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। आपको सिंपल, हालांकि ये मेरा पर्सनल व्यू है भाई, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप बिल्कुल इस पर ट्रेड कीजिएगा, आपको ये बॉक्स मार्क करना है। ठीक है, आज का जो डे हाई और डे लो है ये बॉक्स आप मार्क करोगे। ठीक है, अगर आप बॉक्स का लोअर हिस्सा देखोगे तो 52,200 है, बॉक्स का अपर जोन देखोगे तो 52,400, यानी कि 200 पॉइंट के अंदर आज मार्केट को घुमाया इन्होंने सारा दिन।
अब अगर बैंक निफ्टी कहीं भी इसके बीच में खुलती है, ठीक है, सिंपल एनालिसिस है, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा बस। अगर इसके बीच में कहीं बैंक निफ्टी खुलती है, इंतजार करना, अगर ये 200 के नीचे ब्रेकडाउन करके, ठीक है, 200 के नीचे इसने ब्रेकडाउन किया, 100-150 पॉइंट नीचे आई, फिर से थोड़ा सा रिकवर किया क्योंकि मूविंग एवरेज ये, ये 50 दिन का मूविंग एवरेज बीच में आ गया, इसको थोड़ा सा रिस्पेक्ट करके मार्केट फिर से वापस गई, इस बॉक्स के एरिया को टच किया। अगर ये फिर से कंटिन्यू डे लो को ब्रेक करती है तो मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा इस स्विंग के ऊपर, या 60-70 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अगर ये ब्रेकआउट देती है 52,400 का, 500 को टच करके थोड़ा सा नीचे आके इस तरीके का कोई स्विंग अपर साइड बना देती है, तो इस स्विंग के नीचे स्टॉप लॉस डालूंगा या फिर 60-70 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के तकरीबन बावन हज़ार नौ सौ, बावन हज़ार, <clears throat> तिरपन हज़ार इस टारगेट के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। ये बात थी दोस्तों जब ये 52,200 से 52,400 के बीच में खुलती है, ठीक है। अब बात आती है गैप अप और गैप डाउन की। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, ये जो बॉक्स मैंने बनाया था ऐसा नहीं है कि इसका ब्रेकडाउन और ब्रेकआउट आते ही आप ट्रेड लेना शुरू कर दोगे, नहीं भाई, ट्रैप हो जाओगे, क्योंकि हल्की सी पूंछ डाउन साइड दिखाएंगे, आप सोचोगे ब्रेकडाउन हो गया और उस पूंछ को थोड़ा सा डाउन साइड और दिखा के लोगों के स्टॉप लॉस खा के लोगों को पुट साइड बना के एकदम से मार्केट रिकवर कर जाएगी, क्योंकि नेगेटिव इतना कुछ दिख नहीं रहा है इसमें। अगर इसके बीच में बैंक निफ्टी कहीं खुलती तो ब्रेकआउट पे ज्यादा फोकस रखना, ब्रेकडाउन पे क्वांटिटी भी कम रखना और ब्रेकडाउन पे फोकस भी कम रखना, क्योंकि नीचे कहीं से भी मार्केट रिकवर हो सकती है। बीच में 50 दिन का मूविंग एवरेज भी है, बीच में 200 दिन का मूविंग एवरेज भी है, ठीक है। <clears throat> अब आती है बात गैप अप और गैप डाउन की। देखिए <clears throat> मान लो सीधा 500-600 बड़ा गैप अप खुल गई, बड़ा गैप अप खुलने के बाद थोड़ा सा इंतजार करेंगे, जैसे आज बैंक निफ्टी थोड़ा सा नीचे आई है, अगर ये ऐसे आती है फिर जो ये बॉक्स होगा यानी कि आज का जो ये हाई होगा, ये वाली रेंज क्या करेगी, इसको वापस ऊपर फेंकने का काम कर सकती है, क्योंकि गैप भरेगा तो सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। तो नीचे आई, यहाँ पे आके या तो कोई ये प्राइस एक्शन बना दे या यहाँ पे आके कोई पॉजिटिव कैंडल बना दे। तो जो थोड़े से रिस्की स्वभाव के ट्रेडर होते हैं वो तो यहाँ पे दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के वापस रिकवरी प्लान कर सकते हैं, और जो थोड़े से <coughs> सेफ ट्रेडर होते हैं, जब ये नीचे आए गैप को फिल करे, जब वापस दिन का हाई ब्रेक करे तभी प्लानिंग करेंगे। कॉल साइड <clears throat> तिरपन हजार का टारगेट होगा, दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target मेरे ख्याल से मिलना चाहिए। अगर ये गैप अप खुलती है, बड़ा नीचे आती है, गैप को भरती है, वापस दिन का हाई ब्रेक करती है, तो ठीक है। यानी कि गैप अप खुलने के बाद जो आज वाली स्ट्रेटजी, जैसे गैप अप खुली आज नीचे आई, इसने तकरीबन तकरीबन गैप को फिल किया, फिर 200-250 पॉइंट का मोमेंटम दिया, क्योंकि गैप फिल, गैप भरने के बाद दोस्तों रिस्क रिवार्ड अच्छा होता है। जैसे कि ये जहां पे गैप फिल हुआ था, मान लीजिए अगर किसी की यहां पे एंट्री हुई तो उसका स्टॉप लॉस क्या हो गया, उसका स्टॉप लॉस थोड़ा सा नीचे होगा, पचालीस पचास पॉइंट बैंक निफ्टी का और प्रीमियम का मेरे ख्याल से तीस पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस होगा और बिल्कुल रिस्क रिवार्ड मैच करता है। यहाँ से दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के रिकवरी प्लान करना आसान होता है, ठीक है। और अगर वापस दिन का हाई ब्रेक कर दे तो फिर ये स्विंग के नीचे दिन का लो फिर भी स्टॉप लॉस डालना पड़ेगा, लेकिन थोड़ा सा रिस्क रिवार्ड मैच नहीं करेगा क्योंकि ऑलरेडी मार्केट मोमेंटम कर देती है। लेकिन सेफ ट्रेडिंग दोस्तों वहीं होती है जब बैंक निफ्टी गैप अप खुले, थोड़ा सा नीचे आए, वापस गैप को फिल करो। और ये चीज़ मैं हर रोज तकरीबन जब भी गैप अप गैप डाउन खुलती है मैं सिखाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि ये चीज़ आपको कोई नहीं बताता और ये आपको हमेशा काम आएगी, आज या कल काम नहीं आने वाली है, हमेशा काम आने वाली जब तक स्ट्रेटेजी चेंज नहीं हो जाती, ठीक है। <clears throat> ऐसे ही दोस्तों गैप डाउन में, अब गैप डाउन क्या और सुनिएगा ध्यान से, मान लीजिए ये बॉक्स है, <clears throat> अगर बैंक निफ्टी गैप डाउन खुलती है बॉक्स के नीचे भाई फिर ये रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा ये एरिया, थोड़ा सा इंतजार करना, अगर मार्केट रिकवरी करना शुरू करते तो बुलिश नहीं बनना है, तब तक बुलिश नहीं बनना जब तक आज के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर नहीं निकल जाते। अगर गैप डाउन खुल के आज के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर निकल गई तो मैं कॉल साइड रिकवरी प्लान करूंगा, अदरवाइज ये गैप डाउन खुली रिकवरी किया इसने थोड़ा सा, और जो आज का ये वाला आज का जो लो लगाया है इसको टच करके अगर ये वापस दिन का लो ब्रेक करेगी तो दो सौ दिन की मूविंग एवरेज तक मेरा टारगेट हो जाएगा, यानी कि बावन हज़ार के नीचे निकलने के बाद इक्यावन हज़ार छः इक्यावन हज़ार सात सौ, इक्यावन हज़ार छः सौ पचास मेरा टारगेट हो जाएगा। दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। ये सिंपल एनालिसिस है बैंक निफ्टी का, gap up gap down flat कहीं भी खुले, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको समझ में आएगा। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं। निफ्टी का बहुत अच्छा मोमेंटम किया भाई, <clears throat> बैंक निफ्टी के बिल्कुल विपरीत मोमेंटम था, स्टॉक में भी आज अच्छी बाइंग थी। <clears throat> बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि क्या सर हम प्लानिंग कर लें, क्या मार्केट अब यहाँ से रिकवरी करना शुरू कर। भाई देखो मुझे तो अभी भी भरोसा नहीं है। हाँ मुझे लगता है कि रिकवरी कर सकते, लेकिन इतना दिल नहीं मान रहा है जब तक एफ आई बाइंग करना नहीं शुरू कर देते। क्योंकि अगर मैं आपको दिखाऊं <clears throat> आज हमने क्या क्या डिस्कस किया था, निफ्टी का डेटा सुबह से ही पॉजिटिव था, दस बज के चौवालीस मिनट पे मैंने अपडेट किया था, सुबह ही पॉजिटिव था निफ्टी का डेटा। बैंक निफ्टी का सुबह ही नेगेटिव प्लस फ्लैट था, क्योंकि सुबह सुबह मार्केट नीचे आई थी बैंक निफ्टी, लेकिन नेग, इतना नेगेटिव नहीं था, फ्लैट ही था, ठीक है, सुबह से ही। अब <clears throat> जब इसने गैप फिल किया था, मैंने बोला था यूएस का इलेक्शन है, ट्रंप जी बन गए, मार्केट के लिए बहुत अच्छी बात है भाई। कुछ लोग बोल रहे थे कमला हैरिस बन जाते तो इक्कीस हज़ार पे निफ्टी मिल जाती आपको, चलो अच्छा हुआ नहीं बनी, ट्रंप बन गए। फिर भी ये पुराने खिलाड़ी हैं और इन ये एक बार प्रेसिडेंट रह चुके हैं अमेरिका के, तो लोगों को इनकी पॉलिसी के बारे में क्या इनकी इच्छा रहती है, क्या इनकी पॉलिसी रहती है, उनका सबको पता है, इसलिए मार्केट ने अच्छा रिएक्ट किया है, जैसे मोदी आने के बाद किया था। अब बैंक निफ्टी का ब्रेकआउट जो लेवल था वो मैंने पोस्ट किया था, ब्रेकडाउन लेवल पोस्ट किया था, निफ्टी का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन लेवल पोस्ट किया था, और यहाँ चौबीस हज़ार तीन सौ के मैंने कॉल प्राइस में, कॉल स्ट्राइक प्राइस में एक पेपर ट्रेड करके देखा था, जो इसने ये इसका पता नहीं ढाई सौ का हाई था, दो सौ साठ सत्तर का कुछ हाई था, उसका कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि ये कोई रियल ट्रेड नहीं होती, पेपर ट्रेड होती है वर्चुअल मनी से, तो कोई रियल का प्रॉफिट नहीं होता। लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारे अनुसार मार्केट चली, फ्यूचर में मैं काम करता हूँ, फ्यूचर में ठीक ठाक प्रॉफिट था, ठीक है। और ट्रंप फिर जीत गए थे भाई, जैसा कि ये भी मैंने अपडेट किया था साढ़े ग्यारह बारह बजे मैंने अपडेट किया था, निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का डेटा भाई पॉजिटिव बन गया है। और उसके बाद क्या मोमेंटम दिया है मार्केट ने, मतलब क्या ही मोमेंटम दिया है भाई, उसके बाद बहुत अच्छा मोमेंटम दिया है मार्केट ने, ठीक है। एफ आईज देखिए आज, फिर मैंने अपडेट कुछ किया था, एफ आईज देखिए आज भी चौवालीस सौ पैंतालीस करोड़ की सेलिंग है, डी आईज के अड़तालीस सौ नब्बे करोड़ के आसपास की बाइंग है, नेट में बाइंग आई है भाई चार सौ तैंतालीस करोड़ की। और मैंने बोला भी है भाई एफ आईज ने तो आज भी औकात दिखा दी, दस्त लगे हुए इनको तो, जैसे आज तो सच में इनसे ये उम्मीद नहीं थी कि भाई आज भी सेलिंग करके जाएंगे, क्योंकि स्टॉक के अंदर आज अच्छी खरीदारी थी। अब एफ आई सेल करके गए हैं, डी आईज ने बाइंग बाइंग कम आई है, बराबर बराबर किया है, तो भाई स्टॉक इतना क्यों भागे, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर ने बाइंग की है। आज तक क्या था, रिटेल इन्वेस्टर भी साथ में बेच रहा था एफ आईज के, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया है मार्केट में। जब तक एफ आईज का मूड माहौल नहीं बदल जाता तब तक भाई, अब आप खुद सोचिए अगर तीस चालीस हजार करोड़ की, डेढ़ लाख करोड़ के आसपास एफ आई सेल कर चुके हैं, अगर तीस चालीस हजार करोड़ का भी इन्होंने माल खरीद लिया तो मार्केट कहाँ होगी, दिखेगी नहीं। और यही बात मैं कुछ कल या परसों मैसेज में लिख के बोला था कि भाई मार्केट जब भागेगी ना तो हाथ नहीं आने वाली, बॉटम में कोई नहीं पकड़ पाता है, टॉप में कोई नहीं बेच पाता है, कोई नहीं बेच पाता। तुक्का लग गया तो अलग बात है, कोई ढींगे हाँकता हुआ कोई यूट्यूबर आपको मिल जाएगा, मैं तो ये कर दूं, मैं तो भाई हमारे बस का तो नहीं है, हम तो सिंपल ट्रेडर हैं भाई, और सबको सामने खुली किताब है, ठीक है। तो जो सच है वो बताते हैं, क्योंकि ट्रेडर की साइकोलॉजी यही होती है। और ये चैनल दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के नीचे आपको <laughs> ये देखिए मैंने कल ही मैसेज डाला था, क्या पता अच्छे दिन आ जाए, कल <laughs> कल मैसेज डाला था मैंने। ये चैनल दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा। ओरिजिनल चैनल का लिंक, लिंक से ही ज्वाइन करना, क्योंकि अगर सर्च करोगे इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल हैं, लेकिन उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे तीन चार गुना ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट हैं, उनकी पोस्ट पर ऐसे व्यूज नहीं मिलेंगे सैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, चालीस हज़ार, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं। भाई ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं क्वालिटी सड़ाई देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से किसी को एक फूटी कोड़ी ना देना, मैं क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करवाता हूँ। अगर कोई लूट पीट गया तो भाई फिर देखिए मैं जिम्मेवार नहीं हूँ, क्योंकि हर वीडियो में TELEGRAM पे हर जगह बताता हूँ कि मेरी कोई पेड सर्विस नहीं है कॉल टिप्स क्या इन्वेस्टमेंट प्लान की। अब निफ्टी को देखिए, निफ्टी की एनालिसिस भी सिंपल है, ठीक है, लेकिन निफ्टी की कल एक्सपायरी दिक्कत ये है, अगर निफ्टी ने जैसे आज इतनी बड़ी कैंडल बनाई है ना, ऐसी अगर कल भी बना दी तो इग्नोर कर देना निफ्टी को, क्योंकि एक्सपायरी है। अब निफ्टी में देखिए फंसेंगे कैसे, वैसे तो मैं आपको बता देता हूँ, ये क्लोजिंग आई है निफ्टी की चौबीस हज़ार चार सौ चौरासी पे, चौबीस हज़ार पाँच सौ का नज़दीक नज़दीक रेजिस्टेंस है, और नीचे अगर आप देखोगे तो चौबीस हज़ार <clears throat> यहाँ पे चौबीस हज़ार चार सौ पे सपोर्ट है।
अगर निफ्टी फ्लैट खुलती है, यानी कि 400 से लेके 500 के बीच में अगर निफ्टी खुलती है, 500 के ऊपर निकलती है तो पहला टारगेट 600 का और अगला टारगेट 700 का, क्योंकि जो अगला रेजिस्टेंस है हल्का सा वो 700 पे है, मैंने अभी अभी चेक किया था वीडियो बनाने से पहले। तो पहला टारगेट 600 का, अगला टारगेट 700 का, अगर ये इस रेंज में खुल के 500 के ऊपर निकलती है तो। और अगर इस रेंज में खुल के 400 के नीचे निकलती है तो पहला टारगेट 300 का, दूसरा टारगेट 200 का। हालांकि मूविंग एवरेज में क्रॉसओवर हुआ है दो चौबीस हज़ार तीन सौ पे, तो पहला टारगेट मेरा यहीं का होगा अगर ये फ्लैट खुलती है तो। एक चीज़ याद रखना, कल दो तीन चीज़, दो तीन सिनेरियो में निफ्टी को इग्नोर कर देना। एक तो बहुत बड़ा गैप अप खुल जाए, इग्नोर कर देना, बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाए, इग्नोर कर देना, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल ज़्यादा बड़ी बना दे, इग्नोर कर देना, पहले आधे एक घंटे में ज़्यादा बड़ा फ्लक्चुएशन कर दे, ज़्यादा बड़ा मोमेंटम दे दे, तकरीबन 200-250 पॉइंट की अगर पहले आधे एक घंटे में रेंज बना देती है तो फिर भी इग्नोर कर देना। बस क्लियर कट व्यू दोस्तों यही है। या तो निफ्टी फ्लैट खुले, थोड़ा सा नीचे आए, ये सपोर्ट एरिया है निफ्टी का, ये सपोर्ट एरिया है, यहाँ पे आके ये वापस रिकवर कर सकती है। चलिए हम मार्क भी कर देते हैं भाई, सपोर्ट एरिया को हम मार्क कर देते हैं, ये वाला, बल्कि थोड़ा सा और ऊपर है, ये वाला 380 से 400 के बीच में ये दोस्तों सपोर्ट एरिया निफ्टी के अंदर। अगर निफ्टी गैप डाउन खुलती है, फ्लैट खुलती है, नीचे आती है तो पहला चांस रहेगा 24,400 के आसपास से ये रिकवरी प्लान होगी, दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। अगर ये 400 के नीचे निकल के, ओ, सॉरी हाँ 380 400 के नीचे निकल के कोई स्विंग बनाती है तो मोमेंटम आ सकता है डाउन साइड का, अदरवाइज ये इसके बीच में घुमाते रहेंगे निफ्टी को भाई, जैसे आज बैंक निफ्टी को घुमाया है, और कुछ नहीं मिलेगा जीरो हीरो वालों को, ठीक है। और अगर ऐसे ही फ्लैट खुल के ये आज का हाई ब्रेक करते हैं तो एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। हल्का फुल्का गैप अप खुलती है छह सौ, पाँच सौ के आस, पाँच सौ पचास, छह सौ के आसपास, थोड़ा सा इंतजार करना। आज की तरह जैसे गैप अप खुली, नीचे आई, स्विंग बनाया, कितना अच्छा मोमेंटम दिया। आप देखिएगा, मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिएगा गैप अप खुली आज, ये गैप अप खुलने के बाद एक पहली ही कैंडल में इसने गैप फिल किया, फिर ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देके इसने कितना बढ़िया स्विंग बनाया भाई, कितना अच्छा भाई। ऐसे ही स्विंग की मैं बात कर रहा हूँ, उसके बाद मोमेंटम देखिए कितना बढ़िया दिया। ऐसे ही अगर कल भी गैप अप खुलती है, नीचे आती है, गैप को फिल करती है तो एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अदरवाइज निफ्टी को कल मेरा तो भाई यही आपको सजेशन रहेगा, इग्नोर ही करना। और <clears throat> जैसा कि निफ्टी में मैंने आपको कल भी बताया था, या तो ये चौबीस हज़ार ढाई दो सौ तीन सौ के ऊपर ये जाने ही नहीं देंगे। चौबीस हज़ार तीन सौ पे ना शायद ज़्यादा आदमी चौबीस हज़ार तीन सौ पे बैठे थे। हाँ ये देखिए ये भागे हुए हैं, मैंने बोला चौबीस हज़ार दो सौ तीन सौ थे, या तो ये ऊपर जाने ही नहीं देंगे। और अगर निफ्टी चली गई तो फिर ये ऐसे भागेंगे। ये देखिए पोजीशन कितनी कटी है, ये मंदड़िए है जो कल छाती अड़ा के बैठे थे और ये भागे ना, इस वजह से शॉर्ट कवरिंग बिल्ड हुई, फिर मार्केट ने अच्छा मोमेंटम दिया। अभी अगर आप देखोगे चौबीस हज़ार चार सौ पे इन द मनी भाई साहब एक लाख अट्ठासी हजार बैठे हैं मंदड़िए, एक लाख अट्ठासी के इक्यासी के आसपास बैठे हैं तेजड़िए। चौबीस हज़ार तीन सौ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, चौबीस हज़ार तीन सौ पे भी सपोर्ट है, चौबीस हज़ार दो सौ पचास पे भी, चौबीस हज़ार दो सौ पे भी बहुत अच्छा सपोर्ट है। चौबीस हज़ार चार सौ पे भी अच्छा कांटे की टक्कर चल रही है। चौबीस हज़ार पाँच सौ पे थोड़ा सा मसला है, चौबीस हज़ार पाँच सौ पे तकरीबन चार लाख के आसपास, तीन लाख सत्तानवे हज़ार के आसपास मंदड़ियों का है, एक लाख सड़सठ हज़ार। अब आप खुद सोचिएगा, या तो ये पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के ऊपर प्राइस एक्शन बनने ही नहीं देंगे फ्लैट खुलते, और अगर बन गया, मान लीजिए 500 के ऊपर निकल के इस तरीके का प्राइस एक्शन बना दिया, तो ये फिर जैसे ही, क्योंकि कल एक्सपायरी है, इनको पोजीशन काटनी पड़ेगी, और इनका क्या होगा भाई साहब, इनका इनका क्या होगा, इनको पोजीशन काटनी पड़ेगी, और जैसे ही पोजीशन काटेंगे फिर से ऐसा मुंह आ सकता है। या फिर दोस्तों ये इसको 400 से 500 600 इस रेंज में घुमाते रहेंगे, स्पाइक आते रहेंगे, तो बच के रहिएगा। जिस तरीके से लाखों में ओपन इंटरेस्ट है तो बहुत बुरा हाल है भाई। चौबीस हज़ार पाँच सौ पचास पे भी, छः सौ पे भी, पाँच सौ पे भी, छः सौ पचास पे भी, सात सौ पे भी, अगर ये लपेटने होंगे ना भाई कल, तो चौबीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर प्राइस एक्शन बनने का इंतजार कर लेना। अगर प्राइस एक्शन बनने में टाइम लगेगा, दस साढ़े दस बजे बज जाएंगे, ग्यारह भी बज सकते हैं, एकदम से मत घुसिएगा। अगर सही से प्राइस एक्शन बन गया तो फिर इनकी मम्मी पापा होने वाली है भाई, देखना। बैंक निफ्टी देखिए, बैंक निफ्टी का मैंने आपको कल क्या बताया था एनालिसिस में भाई, मुझे एक बात बताइएगा, तीन सौ पॉइंट, साढ़े तीन सौ, चार सौ पॉइंट के लगभग कॉल साइड पुट साइड का ओपन इंटरेस्ट है, डेढ़ सौ से ऊपर कॉल साइड का ओपन है। जब इन लोगों को 500 पॉइंट 100 पॉइंट की रेंज में घुमाने में मिल रहे हैं, कुछ नहीं करना है, कॉल भी शॉर्ट करनी, पुट भी शॉर्ट करना है एट द मनी का, और आराम से बैठे रहो। हमारे यहाँ ऐसे ही होता है, ठीक है। अब आप देख लो भाई, ये क्यों घुमाएंगे भाई मार्केट को, और ये निफ्टी के साथ भी हो सकता है कल। और हर एनालिसिस की वीडियो में बताता हूँ, पता नहीं किसी को समझ में आता है नहीं आता है, फिर भूत सवार है, क्योंकि हैं भाई टेलीग्राम पे नमूने हैं ऐसे जो कॉल टिप्स कॉल टिप्स खेलते रहते हैं खेलते रहते हैं। अब उनका क्या ही कर सकते हैं, यूट्यूब पे लाइव आके ट्रेड देना शुरू कर देते हैं, जीरो हीरो ये लो ये लो, पता नहीं भाई कब समझ में आएगा लोगों को। तेरह नवंबर का एक्सपायरी है बैंक निफ्टी का, मेरे ख्याल से <clears throat> जय हो हो जाएगी इसकी, लास्ट है ये, देख भी लेते हैं, लास्ट ही है ना, देख लेते हैं। तेरह के बाद सत्ताईस नवंबर चौबीस, हाँ लास्ट एक्सपायरी है भाई, वीकली लास्ट एक्सपायरी है <laughs> ठीक है। कुछ नहीं है भाई इसमें तो, बावन हज़ार पाँच सौ पे हल्का सा रेजिस्टेंस है और बावन हज़ार पे सपोर्ट है, क्योंकि नहीं एक्सपायरी शुरू हुई, ओपन इंटरेस्ट इतना बना नहीं है, तो साढ़े दस बजे तक ये नया बन जाएगा। <coughs> डेटा के साथ अपडेट करने की कोशिश करूंगा। तो आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि जरूरतमंद लोगों तक आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद सभी को।